कोविड का खौफ जिसने हर किसी को डरा के रखा हुआ है। आपको ये बता दें कि कोरोना के चलते महाराष्ट्र में कई जगहों पर अब संपूर्ण लॉकडाउन भी कर दिया गया है। यानी महाराष्ट्र में कई सारे ऐसे केसेस हैं, कई हज़ारों में केसेस आ रहे हैं महाराष्ट्र में, और सरकार जो है वो अब काफ़ी चिंता में है कि आखिरकार केसेस को कैसे रोका जाए। आपको बता दें कि जहां पर लोग इतने डरे हुए हैं, वहीं पर कई ऐसे फिल्म के सुपरस्टार्स हैं जो कि इस को-, कोरोना से काफ़ी डर गए हैं और उन्होंने वैक्सीन लगवा ली है। जी हाँ, बात करते हैं बॉलीवुड के सुपरस्टार salman khan, जिन्होंने इस वैक्सीन का यूज़ किया है, यानी उन्होंने इस वैक्सीन को लगवा लिया है। और salman khan जिन्होंने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि took my first dose of vaccine today, यानी उन्होंने पहली डोज ले ली है और उन्होंने उस वैक्सीन को लगवा लिया है। आपको ये बता दें कि बॉलीवुड जिसमें कई सारे ऐसे एक्टर हैं जिन्हें कोरोना हो रहा है, जिन्हें हो भी चुका है और जो अभी भी सफ़र कर रहे हैं। आपको ये बता दें कि हाल ही में जो केस आया था जिसमें कोविड हो चुका है आमिर खान को भी। जी हाँ, आमिर खान जो कि कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं और आज ही इस बात की पूरी पुष्टि हुई थी। तो कोविड जिसने सबको डरा के रखा हुआ है और अब बॉलीवुड के कुछ ऐसे सुपरस्टार्स हैं जो कि अब कोरोना से बचने के लिए अब ये वैक्सीन लगवा रहे हैं। आपको ये बता दें कि, अ, salman khan जिनका अभी सफ़र काफ़ी लंबा चल रहा है शूटिंग का, वो शूटिंग पे शूटिंग किए जा रहे हैं और वो अपनी शूटिंग में काफ़ी बिजी हैं। बात करें उन्होंने, अ, शाहरुख खान के फिल्म पठान का भी उन्होंने शूट किया था जिसमें उनका एक कैमियो रोल है, उसका भी उन्होंने शूट किया था। उसके बाद उनकी जो फिल्म है टाइगर 3 जिसकी शूटिंग जो कि उन्होंने शुरू कर दी है, और कैटरीना कैफ के साथ salman khan जिन्होंने अपनी शूटिंग को शुरू कर दिया अपनी फिल्म के लिए। तो अब उन्हें हर जगह शूट करना है, तो इसके लिए उन्हें ज़रूरी है कि वो वैक्सीन उन्होंने जो काम किया है वो सही किया है, उन्होंने कोविड की वैक्सीन को लगवा लिया है, जिसके चलते वो अपनी शूटिंग को पूरे कर पाएंगे और वो कोरोना के डर से एटलीस्ट उनके माइंड में नहीं रहेगा कि कोरोना का डर जो कि चल रहा था माइंड में अब वो उतर जाएगा। तो कैसा लगा आपको और क्या कहना चाहते हैं आप, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ऐसी अपडेट्स।